नमस्कार दोस्तों, Gaurav Digital Classes में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संसाधन ब्यूरो। इसे जो है national bureau of plant genetic resources और शॉर्ट फॉर्म में जो है NBPGR के नाम से जाना जाता है। तो आइए दोस्तों इस टॉपिक पे आज चर्चा करते हैं। तो इसका सिनॉप्सिस देखते हैं पहले। पहला पॉइंट इसका इंट्रोडक्शन, दूसरा हिस्ट्री ऑफ NBPGR, तीसरा पॉइंट है रीजनल ऑफिस ऑफ NBPGR, चौथा पॉइंट है वर्क ऑफ NBPGR, पांचवा पॉइंट है एम ऑफ NBPGR और छठवां कंक्लूजन और सातवां पॉइंट है रेफरेंस बुक्स। तो आइए दोस्तों सबसे पहले जो है इसका हम लोग इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। NBPGR का पूरा नाम national bureau of plant genetic resources है। NBPGR का हिंदी नाम राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संसाधन ब्यूरो है। इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है और देश भर में इसके 10 क्षेत्रीय स्टेशन हैं। NBPGR की स्थापना जो है अगस्त 1976 में न्यू दिल्ली में की थी। यह भारत में प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज के मैनेजमेंट के लिए एक नोडल संगठन है। यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि ICAR के कंट्रोल में जो है कार्य करता है। इसके बाद दोस्तों इसका देखते हैं history, history of NBPGR। Bharat सरकार ने प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज के संकट से उबरने के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अंतर्गत national bureau of plant genetic resources की स्थापना जो है अगस्त 1976 में नई दिल्ली में की थी। इसके बाद दोस्तों देखते हैं रीजनल ऑफिसेस ऑफ NBPGR। इसके अंतर्गत जो है 10 क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो विभिन्न जलवायु क्षेत्रों में स्थित है। तो इनके जो है नाम देख लेते हैं। तो आइए दोस्तों इसका नाम देख लेते हैं। पहला शिमला, दूसरा जोधपुर, तीसरा त्रिशूर, चौथा अकोला, पांचवा शिलांग, छठवां भोवाली, सातवां कटक, आठवां हैदराबाद, नौवां रांची और दसवां जो है श्रीनगर में है इसका ऑफिस। इसके बाद दोस्तों इसका वर्क देख लेते हैं, वर्क ऑफ NBPGR। यह भारत में प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज के मैनेजमेंट के लिए एक नोडल ऑर्गेनाइजेशन है और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि ICAR के कंट्रोल में जो है कार्य करता है। यह अपने राष्ट्रीय जीन बैंक में दीर्घकालीन संरक्षण के लिए सीड जर्म प्लाज्म का संरक्षण जो है कर रहा है। यह स्वदेशी और विदेशी प्लांट्स के जेनेटिक रिसोर्सेज के अन्वेषण और संग्रह के योजना, आयोजन, संचालन और समन्वय करता है।
इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, एम ऑफ NBPGR, यानी कि इसका उद्देश्य देख लेते हैं। प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज का परिचय, आदान प्रदान और संगरोध करना, अन्य राष्ट्रीय संगठनों के सहयोग से फसल आनुवंशिक संसाधनों का लक्षण, वर्णन, मूल्यांकन, दस्तावेजीकरण और संरक्षण करना, उनके यूज़ को बढ़ावा देना। तीसरा, प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज पर सूचना नेटवर्क विकसित करना। चौथा, प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज के विकास, खोज, सर्वेक्षण व संग्रहण ब्यूरो का प्रमुख उद्देश्य है। पांचवा, यह देश के वैज्ञानिकों से तालमेल रखकर देश के विभिन्न क्षेत्रों में प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज को एकत्र करता है। इसी के साथ जो है हमारा यह टॉपिक जो है समाप्त होता है। इसके बाद आप जो है कंक्लूजन और रेफरेंस बुक जो है आप लिख खुद से लिख सकते हैं। इसी तरह नोट्स पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।